आज हम बनाएंगे Vegetable pulao. इसे बनाना इतना आसान है, किसी कोई भी झटपट पाँच मिनट बना के तैयार कर सकता है। और इसे हम कढ़ाई में बनाएंगे जो ईजिली बन जाएगा और बहुत ही बेसिक सामान से इतने ज़्यादा टेस्टी बनेंगे कि आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। चलिए मज़ेदार से Pulao की रेसिपी को देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने एक लीटर पानी में एक चम्मच तेल डालना है, जिससे हम अगर चावल को बॉईल करेंगे तो चावल एक में चिपकेंगे नहीं। और इसमें थोड़े से खड़े मसाला डाल दिया है। आप यहाँ पे नमक भी डाल दीजिएगा, हमने नमक स्किप कर दिया है। और इस पानी में बढ़िया सा बॉईल आने दीजिएगा। हमने यहाँ पे दो हरी मिर्च भी बीच से चीड़ा लगा दिया है। और इसके जब पानी में अच्छे से बॉईल आ जाएगा तो हमने जो बासमती राइस को दो कप लिया है और दो कप बासमती राइस को बढ़िया से पानी से धो लिया है। और पाँच मिनट पहले ही हमने राइस को धो के रख लिया था साइड में, तो ये अच्छे से सोक कर लिया है चावल। और इसे अब गैस को हाई करके चार से पाँच मिनट के लिए चावल को पका लेंगे। करीबन साठ परसेंट तक हमें चावल को कुक करना है। यहाँ पे ध्यान रहे कि चावल को हमें बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो इस प्रोसेस को स्किप कर दीजिएगा। आज हम कढ़ाई में बना रहे हैं तो बहुत ही जल्दी बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। यहाँ पे चावल हमारा साठ परसेंट तक कुक हो गया है। इसे एक थाली में निकाल के ठंडा कर लेंगे। अब एक पैन में एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी को पहले अच्छे से आप पिघलने दीजिए। इसमें एक चम्मच जीरा डाल दीजिएगा, थोड़े से खड़े मसाला भी डाल दीजिएगा। यहाँ पे हमने काली मिर्च और लौंग लिया है दो, और दो हरी इलायची लिया है। और अगर आपके पास और भी खड़े मसाले हैं तो डाल सकते हैं। एक बड़े साइज़ के प्याज को बारीक स्लाइस में कट किया है, उसे डाल देंगे। अब घी में हमें प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेना है। बस यहाँ पे ध्यान रखना है कि प्याज का कलर चेंज नहीं करना है, बस इसका कच्चापन निकल जाए उतना ही हमें पका लेना है। अब प्याज का कच्चापन निकल गया है, इसमें दस से बारह काजू डाल देते हैं और इसी घी में और प्याज के साथ हमारे काजू भी अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। इससे टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इसमें डालेंगे कुछ vegetables, जैसे कि गाजर लिया है हमने, छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया है, शिमला मिर्च डाल दिया है। आप यहाँ पे हरा मटर भी डाल सकते हैं। और इसमें हमने दिया डाला है सोयाबीन। इसको दस मिनट पहले ही हमने पानी में सोख करके रखा हुआ था। अब यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और हल्का सा ब्लैक पेपर, करीबन आधा छोटा चम्मच के जितना ब्लैक पेपर डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने पनीर लिया है। पनीर को पहले ही हमने फ्राई करके रख लिया था साइड में, सौ ग्राम पनीर को। अब इसे यहाँ पे फ्राई किया हुआ पनीर डालेंगे तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर कच्चा पनीर आपके पास है तो वो भी फ्रेश पनीर है तो डाल सकते हैं। और सारे vegetables और मसालों के साथ अच्छे से पनीर को भी भून लीजिए, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसे इस तरीके से भूनने के बाद लीड लगा दीजिए। जो हमारा कच्चा सब्जी है वो अच्छे से पक जाएंगे। दो से तीन मिनट में गैस को स्लो करिएगा। अब यहाँ पे एक बार चेक कर लीजिए अपने vegetables को। जब हमारा Vegetable साठ से सत्तर परसेंट तक अच्छे से कुक हो जाएंगे तब हमने इसमें डालना है बॉईल किया हुआ राइस। तो यहाँ पे हमने थोड़ा-थोड़ा करके राइस को डाला है और राइस हमारा एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है। तो आप देख सकते हैं कितना खिला-खिला हमारा राइस बल्कि तैयार हुआ है। अब हमने नीचे सब्जी है, ऊपर Veg चावल डाला है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे चीज़ों को। तो अगर आप इस तरीके से Vegetable pulao बना रहे हैं तो गारंटी है कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना के तैयार करने वाले हैं। घर वाले तो मांग मांग के खाएंगे, इतने vegetables टेस्टी बनते हैं।
तो ये हमारा Vegetable pulao अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे 10 से 12 मिनट के लिए गैस को स्लो करके कवर करके छोड़ देंगे और एक बार इसे चेक कर लीजिएगा, जब आपका चावल बिल्कुल खिले खिले होंगे और बस हमारा Pulao बन के रेडी है। आप इसे रायता के साथ सर्व करिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। मेरे कहने पे एक बार ट्राई करना, बहुत आसान है बनाना, खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी बनती है कि पूछो मत। गाइस मैं बता दूं, अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। तो हमने इसे सर्व किया है, देख के ही पता चल रहा होगा कि हमारा चावल जो एकदम खिला खिला है, बिल्कुल मार्केट जैसा Vegetable pulao हमारा बनके रेडी है। मैं फिर से याद दिला दूँ, अगर मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।